नमस्कार अज़ हम डिसकस करेंगे important हिमाचल प्रादेश जी के question सभी question exam point of view से important है वीडियो के last माँ मैं आपसे question भी पूछूँगा जिसका answer आपको निचे comment वाक्ट में बताना है चलिए discuss करते हैं आज की वीडियो का first question question number one है Shimla Rank in Swachita Survection 2019 Swachita Survection 2019 में Shimla का कौन सा स्थान है देखे Swachita Survection 2019 अभी ये ranking जारी की गई है इसमें Shimla का जो rank रहा है वो रहा है 21st option C जो है वो बिलुकूल सही answer है देखे ये सरवेक्षोन जो है दो चरणों में करवाया गया है पहला चरण जो था उसमें अप्रेल से लेकर जून तक किया गया और दूसरा सर्विक्षन जो था वो किया गया जुलाई से लेकर स्टमबर तक जुलाई से लेकर स्टमबर तक किया गया और पहला किया गया अप्रेल से लेकर जून तक तो जो पहला चरण जो था उसमें शिमला का रैंक था 24 और जो 2nd रैंकिंग निकाली गई उसमें जो था वो शिमला का रैंक आया 21 यह आप याद रखें कि पहले चरण में कौन सा रैंक था दूसरे चरण में कौन सा रैंक था तीसरा चरण जो है अभी हुआ नहीं है तीसरा च रेंकिंग किये 24th और 21st तो ये शिम्ला की रेंकिंग आप प्याद रखें अच्छा बात कि जाए पहले स्थान किये कि पहला स्थान किसका है तो पहला स्थान रहा है इंदौर का इंदौर ने पहला स्थान प्रापत किया है तो ये पहला स्थान कितने प्रापत किया है और दे ест drop of life जो है painting का नाम है यह painting जो है वो किस artist की painting भी चास दी गई है देखिये drop of life जो है painting है Nicholas Rory की Option b जो है वो बिल्कुल सहीन सहा है Nicholas Rory क्या painting है drop of life अच्छा इनकी कुछ और famous painting भी है इन paintings के बारे में आपको पता होना चाहिए इनकी एक और famous पेंटिंग है वैसे तो इनकी बहुत सारे पेंटिंग है प्रन्तो जो important paintings है उनके नाम आपको पता होना चाहिए देखिए एक तो होगा drop of life और दूसरी जो है वो है the last angel last angel जो है एक इनकी famous painting है और human deeds भी इनकी एक famous painting है तो यह तीन कुछ important है इन तीन को आप याद रखें drop of life दूसरी है लास्ट angel और तीसरी है human deeds अच्छा निकोलेस लोरिक के बार में आपको पता होना चाहिए इनका जनम 1874 में हुआ था 1874 में इनका जनम रश्या में जो था वो हुआ था रस्या में इनका जनम हुआ था तो यह हिमाचल या फिर कुलू का बाय थे तो देखें यह हिमाचल 1928 में जो था वो आ गए थे 1928 में यह हिमाचल ला गए थे उसके बाद इनके नाम पर एक आर्ट गैलरी भी बनाई गई है जिसका नाम है निकोलेस रोरिक आर्ट गैलरी यह कहां पर है यह नागर में स्थित है नागर कुलू में पढ़ता है और देखें कई बार एक्जाम में पूछा गया है कि महारिशी के नाम से जाना जाता है निकोलेस रोरिक को और इनकी मृत्यू जो थी 1947 में हो गई थी अगर आप से पूछा जाए कि महारिशी के नाम से किसे जाना जाता है महारिशी के नाम से जाना जाता है निकोलेस रोरिक को पहला कॉस्चिन हमने डिसकस किया स्वच्छता से से ज़ए सवचता से एक और important question बनता है sanitation जो है वह कौन सी list में आता है comment करके आप बताये Sanitation जो है कौन सी list में आता है Sanitation कौन सी list में आता है हमारे पास तीन टाइप की list state list concurrent list और तीसरी list जो है union list इन तीन list यह हमारे पास है इन तीनों मैंसे जो है, वो sanitation जो है, वो कौन सी लिस्ट में आता है, यह आप comment करके जूर बताएं, sanitation कौन सी लिस्ट में आता है, यह काफी important question है, और कहीं बार exam में पूछ जाता है, state list, content list और union list जो है, वो सबसे पहले कौन से schedule में आती है, इसके साथ आप यह भी comment करते हैं, कि यह कौन से schedule में आती है, schedule के बाद, यह sanitation जो है, इन तीनों मैंसे कौन सी list में आता है, comment करके जूरूबता हैं, अगर आपको इस question का answer आता है, next question है, question number three, question number three है, question number three, gondola castle is built in 1700 AD, लेकि gondola castle जो है, वो 1700 AD में किस के द्वारा बनवाया गया, तेकि gondola castle जो है, उस 1700 AD में बनवाया गया था, अब आपको पता होना चाहिए, यह बनवाया गया था, कुलू के राजा मान सिंग ने, option D, बिलुकूल सही answer है, गondola castle जो है, काफी important है, गondola castle के बारे में आपको पता होना चाहिए, यह चंदरा नदी के किनारे स्थित है, चंदरा नदी के right bank पर यह स्थित है, मतलब चंदरा नदी के right side में यह स्थित है, गondola castle, चंदरा और भागा जहां पर मिलती है, वहां का नाम है तांडी, अब एक बार quickly revise करते हैं, लॉल्स पित्ती के बारे में, दिखे यह जो आप image में देख रहे हैं, यहां पर यह है लॉल्स पित्ती, लॉल्स पित्ती का गटन जीले के रूप में कब हो था, लॉल्स पित्ती का गटन जीले के रूप में हो था, 1966 में, 1st November 1966 में जो था, लॉल्स पित्ती का टोटल एरिया है, 13,835 स्केर क्लोमेटर, दचांग फेस्टिवल, लॉल्स पित्ती में, पुर्शन के दर मना जाता है, लॉल्स पित्ती, फोरेस्ट से हाइस्ट एरिया कबर कर रंटाल फेस्टिवल स्पित्ति वैली में लगता है रतांग वैली ग्यास वैली लौजपित्ति में है पिन वैली नैशनल पार्क 1987 बना था उंगरी गोंपा स्पित्ति वैली में है रंगोली दूसरा नाम है चंद्रा वैली का लारी होर्स ब्रेडिंग फार्म जो है लौजप सिन्फिति में है 9 वजीर सिन्फ लहूल सिन्फिति के फेमस्टिर थे गृपी इंप्पिति के लोगी को दwarisches नामगान फैस्ठिवल लहूल सिन्फिति का फैस्टिय Grace मुराब्बिन मेशन लोह पित्ती पहुंच था 1853 में सपित्ती को कुलू के राजा मान सिंग ने जो था 1200 इसवी में इन्वेट किया था और सपित्ती जो था कुलू के दिन 1846 तक रहा था थिरोट प्रजेक्ट रोंग टोंग प्रजेक्ट लोह सपित्ती में है गौंदला कैशल जो है उस तारह सो इस्वी में कुलू करजा मान सिंग के द्वारा ही बनवाया गया था तो बेसिक से क्वेश्चिन है लौस बित्ती के बारे में इन क्वेश्चिन को आप याद रखें है तो यह मेहिने में लगता है थो आप्रेल महीने में लगता है ऑप्शिन भी बिल्कूल सई crust में एंचा अप्श्शे में लगता है यहां यहां पर होगा इन चंबा इन दी मंत फॉहागन तो फालगोन के महिने में LOOK अप्तोबर में शुरू होती है विंजर मेला अप्तोबर महीने में सुरू होती है और फर्स्ट आप बेशाक को ये समापत हो जाता है चैत महीना अप्रिल एक ही मतलव है इसका रेनुका फेर इन सेप्टेंबर डिस्टिक में लगता है और ये दिवाली के दस दिन बाद लगता है बरलाज फेस्टिवल सोलन और बिलासपुर में दिवाली के दो दिन बाद लगता है बेशो बेशोवा बेशाकी फेस्टिवल जो है जेस्ट के महीने में लगता है तो बेशिक से खुछन आप याद रखिये है इन विच इयर बड़ा सिघरी glacier caused a great havoc in Chandra Valley इस वर्ष जो था बड़ा सिघरी glacier ने जो था वो चंदरा घाटी में भारी तबाही मचाई थी देखें बड़ा सिघरी glacier ने जो था वो Chandra घाटी में 1936 में भारी तबाही मचाई थी Option D जो है वो बेलुकुल सही answer 1936 में इस glacier ने भारी तबाही में चाहिए थी और इसी के परिणाम सरूप बाद में जो था वो चंदरताल जील का निर्मान हुआ था चंदरताल जील का निर्मान भी बाद में चलकर इसी के परिणाम सरूप हुआ था ये भी आपको पता होना चाहिए और कब इस glacier ने तबाही मचाई थी 1936 में अगर exam में question पूछे जाए 1936 में चंदरा वैली में किस glacier ने भारी तबाही मचाई थी याद रखेगा बड़ा सिगरी glacier ने ही तबाही मचाई थी बड़ा सिगरी glacier की बात हुई है बड़ा सिगरी glacier की लंबाई और चड़ाई कितने हैं तो देखिए 25 किलोमेटर इसकी लंबाई है और 3 किलोमेटर इसकी चड़ाई है कुछ और important glacier भी है जो कि चंदरा घाटे में स्थित हैं एक है छोटा glacier, पाचा glacier पुल्टी glacier, तापन glacier, गेफेंग glacier, शिल्ली glacier, सामुद्री glacier, बालू नाग glacier देखिए ये सभी glacier जो हैं काफी important तो नहीं है परन्तु एक वार इन glacier को जूरुड बढ़ लें, जूरुड सुन लें एक वार हैं फिर से revise करतेता हूँ छोटा शिगड़ी glacier, पाचा glacier, पुल्टी glacier, सिप्तिंग glacier, तापन glacier, गेफेंग glacier, सिल्ली glacier, सामुद्री glacier, बालू नाग glacier, और दिंग कर्मो glacier इन glacier को एक वार इसलिए पढ़ लें ताकि exam में पूछा जाए आपसे कि कौन सा glacier कहां पर है तो आप देखे, आप अपने mind से guess कर सकें कि कौन सा glacier कहां पर सिते है क्योंकि देखे, इतनी चीजों को याद रखना पॉसिबल नहीं होता है तो देखे, इन चीजों को आप इस तरह से याद रख सकते हैं एक बार इन सभी चीजों को पढ़ ले और एक दो बाद जब आप इनको revise करेंगे तो easily आपको ये याद हो जाएंगी देखे, आज हमने इन चीजों को पढ़ लिया, इसके बाद हम एक बार फिर से revise करेंगे तो easily आपको ये याद रहेंगी Q6. तेभंग्स्टन is a type of marriages among देखे, तेभंग्स्टन जो है, वो एक साधी की टाइप है तो ये कहां पर प्रचलीत है किन लोगों के बीच प्रचलीत है, आपको पता होना चाहिए, ये जो है लोहलीज के बीच में प्रचलीत है option C जो है, वो बिल्कुल सही अंसर है इस question का, ये जो है एक arranged marriage type है, ये एक arranged marriage type है, ये भी आप याद रखें कहीं बार पूछाता है, इन लीजन के बारे में, साधियों के बारे में, डैवोर्स के बारे में, इन चीजों को धीर धीरे जवाब पढ़ेंगे, तब आपको ये याद हो जाएंगी रटा नहीं मारना है, साथ साथ में पढ़ें, revise करें, ताकि आपको ये easily याद हो जाएंगे देखे, लोहल में जो कुछ साधी के परकार हैं, वो इस तरह से हैं, तेवांक्स्टन और मोतेबीन जो है, वो एक arranged marriage है, कुंची बिया जो है, वो भी एक arranged marriage है और कुवांची बिया जो है, ये एक भागकर की जाने वाली साधी है, और उपड़ा चाडचे जो है, ये एक divorce का परकार है मतलब इस परकार को करके जो है, इस तरह का rituals को करके जो है, वो divorce complete हो जाता है, लोहल स्पिति के लोगों के बीच, लोहल के लोगों के बीच तो ये लोहल के कुछ marriage के टाइप हैं, और एक divorce का टाइप है, इसको आप याद रखें, अगर आपसे exam में कुछ पूछे चाहिए, तो आपको basic idea होना चाहिए question number seven है, in the beginning, मधान, ठियोग, गुंडी वर फिफ सॉफ, देखे, starting में जो था, मधान, ठियोग और गुंडी जो था, वो किसकी जागीर थी, देखे, ये जो था, ये क्योंतल की जागीर हुआ करती थी, option C जो है, वो बिलकुल सही अंसर है, क्योंतल की जागीर होती थी ये, म गिरी सेन के द्वारा 1211 इस्वी में, और क्यंतल जो था, वो 1379 में, फिरोज सहा तुगलक के अधीन आ गया था, और जिस समय गोर्खाओं ने आक्रमन किया था, उस समय क्योंतल के जो राणा थे, उनका नाम था, राणा रगुनात सेन, और राणा रगुनात सेन जो था, व सुकेत चले गए थे, और जब 1857 का विद्रो हुआ, उस समय क्योंतल के राणा थे, राणा संसार सेन, और राणा संसार सेन ने इस विद्रो में, जो 1857 का विद्रो हुआ था, उसमें अंग्रेजों की सहायता की थी, इसके लिए इन्हें राजा का खिताब भी दिया गया था और खिलत भी इन्हें परदान की गई थी, और देखिए क्योंतल जो था, क्योंतल के राजा इन्हें जो था, 1884 में जो था, वो कसुम्टी को जो था, वो ब्रिटी सरकार को लीज पर दे दिया था, ब्रिटी सरकार को पट्टे पर दे दिया था, और अगर बात करें कि क्यों के बारे में याद रखे कियोंतल के पहले राजा कौन थे अंतिम राजा कौन थे 1857 का विद्रोज जब हुआ था उस समय कियोंतल के राजा कौन थे यह बिलुकुल बेसीक क्वेश्चन है यह थोड़ों से घुमाकर यह क्वेश्चन है में 10th century में option C is question का सही answer है कई बार exam में इसतरह से question पूछ जाता है कि भुसहर की राजदानी कामरु से सरहान को किस ने स्थानांत्रित की थी बुसहर की राजदानी कामरू से सरहानपुर को चतर सिंग के द्वारा स्थानांत्रित की गई थी और सरहान का पुराना नाम पुछा जाता है कई बार सुरहान का पुराना नाम था सोनित पूर सोनित पूर जो था और सरहान का पुराना आप अब देखीं B 웃हर रियासत की सबसे पहले तो आपको बygुशहर रियासत के बारे में पता होना चाहिए why कि अगर सबसे हो क्वेसिक को बुशहर से पूछ望 आपको वह पता होना चाहिए भुसहर रियासत की थापना शापना वॉ की थी और बुसहर की राजधाने जो थी हो कामरू से सराहन को बुसहर के राजा चतर सिंग के दोरा स्थाना अंतरित की गई थी उसके बाद बुसहर के राजा कहरी सिंग जो थे उन्हें अजानू बाहू कहा जाता था लेकि अजानू बाहू इन्हें इसलिए कहा जाता था क्य भी दी गई थी और लवी का मेला भी कहरी सिंग के द्वारा ही शुरू किया गया था और जिस समय गोरखाओं ने आक्रमन किया उस समय बुसहर के राजा महिंदर सिंग उस समय बुसहर के राजा थे अब देखे बुसहर के जो अंतिम राजा थे उनका नाम था राजा पदम सिं नहीं दिया था बुसहर के कौन से राजा जो थे उन्होंने अंग्रेजों का साथ नहीं दिया था 1857 के विद्रों में यह आप निचे कमेंट करके बिताएं अगर आपको इस question का answer आता है कि बुसहर के किस राजा ने जो था वो अंग्रेजों का साथ नहीं दिया था 1857 के विद किहां तो सबसे अधिक हैं अगोई चार ओप्शिन दिके यह देखिए अगर बात किजाए डेंसटी पर स्क्वेर किलोमेटर की सबसे ज़यादा है अगर बात कि जाये सबसे कम किस की है तो सबसे कम है LOLS-Pittich LOLS-Pittich की कितनी है? LOLS-Pittich की density per sq km है 2 तो याद रखें LOLS-Pittich की सबसे कम है और हमिरपूर की जो हो सबसे ज्यादा है 407 अच्छा, overall HIMACHAL की कितनी है? तो overall HIMACHAL की है 123 हीमाचल की कईंबार पूछा जाता है अगर district wise पूछाजाए highest और lowest तो आपको ये भी पता होने चाहिए कि highest किस district की है और lowest किस district की है अच्छा अगर एक्जाम में पूछा जाए हीमाचल की decennial ग्रोथ कितनी है हीमाचल की decennial ग्रोथ है हो है 12.94 यह मैं कई बार आपको पता चुका हूँ 12.94 जो है हिमाचल प्रदेश की decennial growth है अगर आपसे प्रचाए कि हिमाचल की population कितनी है तो approximately 68 lakh जो है 2011 की जनगर्ना के अरुजाल हिमाचल प्रदेश की population है तो यह कुछ important basic question आप याद रखें density से related और decennial growth से related question number 10 है प्राचीन हिमाचल is written by प्राचीन हिमाचल किताब के लिखक कौन है तो इसके लिखक है L.C. पांडे option D. बिलुकूर सही answer है अब हिमाचल की जितनी भी important books है उन सभी books को एक वार quickly revise करते है तारीक के रियासत सिर्मौर रंजोर सिंग के द्वारा लिखी गई थी ब्लासपूर past, present and future ब्लासपूर आपीपल और बैट्रेड अनन्चन ने लिखी थी कुल्द देश की कहानी लालचंद पार्थी ने लिखी थी किन्र प्रादेश हिमालन परिचे राहू संक्रित्यार ने लिखी थी हिमालन आर्ट जेसी फ्रेंक ने लिखी थी राचीन हिमाचल जो थी अलपी पांडे ने लिखी थी अबॉर्ड अफ गॉर्ड अन्डुर विल्सन ने लिखी है हिमाचल प्रादेश परिचे हिमाचल अतीत वर्तमान और विश्चे एक जहलक देवराज सर्मा के दोरा लिखी गई है ट्रेवल इन कश्मीर अंडरदाख विगने ने लिखी है पॉलियंडरी ओफ हिमाल्याज वाईयस परमार ने लिखी है हिमाल्याज अबॉर्ड ओफ लाइट निकॉलास रोरिक ने लिखी है हिस्ट्री ओफ मंडी स्टेट मनमोहन सिंग ने लिखी है और हिस्ट्री ओफ मंडी विक्रम काईस ने लिखी है मुक्तर तारीके रियासत चमबा गरीव खान ने लिखी है Country Life नोरा रिचर्ड ने लिखी है History of Punjab Hill State J.H.R. ने लिखी है Antigrees of Chamba State J.P.H. वोगल ने लिखी है Himalayan Circuit J.D. घोषला ने लिखी है Kullu and Lahol जो है J.C. Brucey ने लिखी है Himalayan Piligrims B.A. and Latar ने लिखी है Himalayan District of Kullu and Losbitti Travel to Kashmir and Latar ये दो किताबे हैं J.P.F. Harcourt ने लिखी है Indian Painting from the Punjab Hill W.G.R. कर ने लिखी है Kangra Valley Painting Kangra Paintings MS. Randhawa ने लिखी है और Jamba Paintings VC. Ohuri के दोरा लिखी गई है तो ये कुछ important books हैं इन books के नाम आप याद रखें क्यूंकि books के बारे में कहीं बार exam में पूछ लिया जाता है आपके लिए आज का important question है Recently released SDG Index हिमाचल प्रादेश rank हाल हिमाचारी सत्त विकास लक्षे सूचगांग 2019 में हिमाचल का कौन सा स्थान रहा है अपस चार option दी गई है अपना answer कमेंट करके जुरूड बताएं और उससे पहले एक नज़र डालते हैं कि आज हमने कौन कौन से important questions डिसकस की तो सबसे पहले हमने शिमला की ranking के बारे में डिसकस किया जो सचता सर्वेक्षन 2019 निकाला गया है और जो question मैंने आपसे पूझा था schedules के बारे में देखे sanitation जो है वो आता है state list में ये state list में आता है sanitation इसको आप note कर ले state list में ये sanitation आता है और अगर बात की जाए state list, concurrent list और union list की तो यह list जो है यह आती है 7th scheduled of Indian constitution उसके बाद हमने डिसकस किया था निकालेस रोरिक के बारे में गौंडला कैसल के बारे में हमने डिसकस किया और उसके बाद सुही मेला के बारे में डिसकस किया बड़ा शिग्री ग्लेशर के बारे में डिसकस किया मैरीज ओफ टाइपिल लोहॉस्पित्टी के बारे में डिसकस हमने किया और क्योंतर ठकराइन के बारे में डिसकस किया बुसहर रियासत के बारे में डिसकस किया 2011 की जनकरना के साथ हमने उसके बाद books के बारे में discuss किया तो ये important topics और questions हमने आज डिसकस किये I hope वीडियो आपके लिए helpful होगी इसके लाबा आप हमें Facebook और Instagram पर भी follow कर सकते हैं So that's all for today Thank you for watching the video